Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आयुष के ऑल इंडिया कोटा का mop up round का फाइनल रिजल्ट आ चुका है। Cutoff फर्स्ट और सेकंड राउंड को देखते हुए काफ़ी लो रही है। अगर आप मेरे रेगुलर वीडियो देखते हैं तो रिजल्ट आते ही मैंने आयुष की cut off 530 marks predict की थी, वो बिल्कुल एक्यूरेट रही है, क्योंकि जो cutoff रही है वो ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा की 529 यानी 528 के सभी कैंडिडेट को सीट नहीं मिली है, 529 cutoff रही है। जो all India quota aided quota है उसकी cutoff 515 रही है। तो मैं इस Video में आपको category wise cutoff बताऊंगा, इसके बाद कोर्स वाइज cutoff बताऊंगा और इसके बाद ये बताऊंगा कि आगे आपने रिपोर्टिंग टाइम, ज्वाइनिंग टाइम क्या है और आगे क्या एक्शन लेना है। तो सबसे पहले हम cutoff की बात करें तो सबसे पहले हम बीएमएस के ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा की बात कर लेते हैं cutoff की। तो ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा में जनरल कैटेगरी की जो cutoff रही है वो 528 रही है। इसके बाद एससी कैटेगरी की 411 रही है। जनरल कैटेगरी को जो 528 मार्क्स को government Ayurveda medical college and hospital Nagercoil Tamil Nadu का मिला है। एससी कैटेगरी 411 को government Ayurveda medical college and teaching hospital Shimoga Karnataka का मिला है। एसटी कैटेगरी 385 मार्क्स पर तमिलनाडु का government Ayurveda medical college and hospital Nagercoil मिला है इसमें। इसके बाद में हम बात करते हैं बीएमएस कोर्स के लिए गवर्नमेंट एडेड कोटा की। तो गवर्नमेंट एडेड कोटा की जो cutoff रही है जनरल कैटेगरी के वो 515 रही है। श्री गुरुदेव आयुर्वेदा महाविद्यालय अमरावती महाराष्ट्र का मिला है। अब हम बात करें कि इसमें जो जनरल पीएच कैटेगरी है वो 128 मार्क्स पर तिलक आयुर्वेदा महाविद्यालय पुणे महाराष्ट्र का मिला है। एससी कैटेगरी 405 मार्क्स पर आरजेवीएस बीएमएस सावंतवाड़ी महाराष्ट्र का मिला है। इसके बाद एसटी कैटेगरी की बात करें तो एसटी कैटेगरी को 383 मार्क्स पर आ, ये मिला है वैद्यरत्नम एसी त्रिशूर का मिला है। आयुर्वेद जो कॉलेज है वो त्रिशूर केरला का मिला है। तो ये बीएमएस गवर्नमेंट एडेड कोटा की cutoff है। इसके बाद में हम बीएमएस कोर्स के लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी बीएचयू की बात करें तो 598 जनरल कैटेगरी, ओबीसी 590, एससी 466 और एसटी 447 मार्क्स पर बीएचयू मिला है।
बीएमएस हम एनआईए जयपुर की बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए 595 मार्क्स, इसके बाद ईडब्ल्यूएस के लिए 594, ओबीसी के लिए 588, एससी के लिए 479 और एसटी के लिए 451 कट ऑफ रही है सेंट्रल यूनिवर्सिटी जयपुर की। इसके बाद में हम सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग की बात करें तो जनरल 548, ईडब्ल्यूएस 539, ओबीसी 538, एससी 414, एसटी 396 कट ऑफ रही है। तो ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी की कट ऑफ है बीएमएस कोर्स के लिए। अब हम बात करते हैं बीएचएमएस जो होम्योपैथिक कोर्स है उसकी हम बात करें तो जो गवर्नमेंट कोटा है जनरल कैटेगरी की 460 कट ऑफ रही है। इसको कॉलेज मिला है JSPS government homeopathic medical college, ये मिला है रमंथापुर हैदराबाद का। इसके बाद में बात करते हैं हम एससी कैटेगरी की तो 349 मार्क्स पर government homeopathic medical college Bhopal Madhya Pradesh का मिला है। एसटी कैटेगरी 321 मार्क्स पर स्टेट केजीके जीएमसी मुरादाबाद यूपी का मिला है। तो ये बीएचएमएस की गवर्नमेंट कोटा की कट ऑफ है। इसके बाद बीएचएमएस की ही गवर्नमेंट एडेड कोटा की बात करें तो इसमें 462 मार्क्स पर डीआरडीवीएच दवे कॉलेज मिला है। इसके बाद एससी कैटेगरी को 363 में मेडिकल ये सॉरी होम्योपैथिक कॉलेज मिला है और एसटी कैटेगरी में 327 पर ये एर्नाकुलम का कॉलेज मिला है। तो इस प्रकार से ये बीएचएमएस के ऑल इंडिया एडेड कोटा की कट ऑफ है। अब बीएमएचएस के लिए ही हम सेंट्रल यूनिवर्सिटी कोलकाता की बात करें तो जनरल के लिए 513, इसके बाद में ओबीसी के लिए 502, ईडब्ल्यूएस 509, एससी 351 और एसटी 395 कट ऑफ रही है इसमें। इसके बाद में हम बात करते हैं शिलोंग की बीएचएमएस कोर्स के लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग की तो जनरल कैटेगरी 482, ईडब्ल्यूएस 457, ओबीसी 468, एससी 364 और एसटी 404 कट ऑफ रही है। अब बात करते हैं हम बीएमएस कोर्स की। बीएसएमएस कोर्स सीधा जो तमिलनाडु में है, इसकी हम बात करें बीएसएमएस कोर्स के लिए तो इसमें जो ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा है, ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा, उसमें जनरल कैटेगरी की 496 कट ऑफ रही है। इसमें गवर्नमेंट सीधा मेडिकल कॉलेज तिरुनेलवेली मिला है।
इसके बाद एससी कैटेगरी 387 और एसटी कैटेगरी 315 मार्क्स पर सेम कॉलेज मिला है एससी एसटी जनरल को। इसके बाद में हम बी यू एम एस की बात करें ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा की, तो 457 जनरल कैटेगरी की कट ऑफ रही है। और इसमें हम जो central university Ajmal Khan AMU है उसकी 544 कट ऑफ रही है गवर्नमेंट कोटा की। तो ये इस प्रकार से कट ऑफ है इसमें। अब हम आगे की बात करें, आगे क्या शेड्यूल रहेगा इसका, तो जिन स्टूडेंट को कॉलेज मिल गई है उनका जो रिपोर्टिंग टाइम होगा वो 28 जनवरी से लेके 8 फरवरी 21 तक रहेगा रिपोर्टिंग टाइम। इसके बाद 11 फरवरी को जो ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा की और all India government aided quota की जो सीटें वैकेंट रहेंगी उनको कंसर्न्ड स्टेट को ट्रांसफ़र कर दी जाएंगी। ये जो दो प्रकार की सीटें हैं ये कंसर्न्ड स्टेट को ट्रांसफ़र कर दी जाएगी, स्टेट इन वैकेंट सीटों को फिल करेगा। इसके बाद जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं B H U, N I A Jaipur, N E I Shillong, इसके बाद में साल्ट लेक कलकत्ता, तो ये जो जामनगर, इस प्रकार की जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं उन सेंट्रल यूनिवर्सिटी को, इसके बाद में जो डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं इन डीम्ड यूनिवर्सिटियों को 11 फरवरी को ये जो इनमें वैकेंट सीट रहेंगी इनको ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। ये तो दो प्रकार की सीटें रहेंगी, एक ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा की और एक all India government aided quota की, वो स्टेट को ट्रांसफ़र कर दी जाएंगी। बाकी कंसर्न्ड इंस्टीट्यूट को वैकेंट सीटें ट्रांसफ़र की जाएंगी, वो स्ट्रे वैकेंसी राउंड में इन सीटों को फिलअप करेंगे। तो ये जानकारी थी ऑल इंडिया के बारे में, आयुष कोर्स की कट ऑफ के बारे में और आगे अभी क्या करना है उसके बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।